प्रेज द लॉर्ड। दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज रात की प्रार्थना में। और प्रार्थना में जाने से पहले हम परमेश्वर के वचन की ओर देखेंगे, फिर हम आपके लिए और आपके परिवार के लिए प्रार्थना करेंगे। और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं पहला यूहन्ना उसका एक अध्याय नौ पद से, जहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है।
यदि हम अपने पापों को मान लें तो वह हमारे पापों को क्षमा करने और हमें सब अधर्मों से शुद्ध करने में विश्वास योग्य और धर्मी है। आमीन।
दोस्तों, यहां पर परमेश्वर का वचन कहता है कि यदि हम अपने पापों को मान लें। दोस्तों, आप जानते हैं बाइबल बताती है कि सब लोग पापी हैं, सबने पाप किया और परमेश्वर की महिमा से रहित हैं, यानी कि हम सबके जीवनों में पाप है।
यस।
लेकिन परमेश्वर का वचन कहता है कि यदि हम अपने अपराधों को मान लें, अपने पापों को मान लें, प्रभु यीशु मसीह के सामने ये स्वीकार कर लें कि प्रभु हमने तेरे विरोध में गुनाह किया है, हमने तेरे विरोध में पाप किया है, तो वह हमारे गुनाहों को क्षमा कर देगा, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह विश्वास योग्य और धर्मी है हमारे गुनाहों को क्षमा करने।
आमीन।
जो उसने प्रतिज्ञाएं की हैं उन प्रतिज्ञाओं को पूरा करने में वो विश्वास योग्य है।
आमीन। Yes, hallelujah.
प्रभु ने कहा कि वो कभी भी फिर हमारे गुनाहों को याद नहीं करेगा यदि हम उससे अपने गुनाहों की माफी मांग लेते हैं।
Yes.
वो हमारे गुनाहों को मिटा डालता है।
Yes.
वचन कहता है कि चाहे तुम्हारे गुनाह कितने ही लाल रंग के क्यों ना हो, वह हिम के नाई उजले हो जाएंगे।
आमीन।
परमेश्वर हमारे गुनाहों को मिटा डालेगा, उन पापों को क्षमा कर देगा जब हम उससे अपने गुनाहों की माफी मांगते हैं।
यस।
दोस्तों, हो सकता है आज आपके जीवन में आप गुनाह में अपने जीवन को व्यतीत कर रहे हों, या फिर आपको लगता हो कि आपने परमेश्वर के विरोध में गुनाह किए हैं, परमेश्वर के विरोध में पाप किए हैं, तो आज शाम में मैं आपको उत्साहित करना चाहूंगा कि आपको डरने की आवश्यकता नहीं है, आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है।
Yes.
आपको चाहिए कि आप प्रभु यीशु मसीह के निकट आएं और उससे अपने गुनाहों की माफी मांग लें, अपने अपराधों की क्षमा मांग लें।
आमीन। हालेलुया।
और परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह जो दयालु, अनुग्रहकारी, विलंब से कोप करने वाला ते करुणामय परमेश्वर है, वो आपके गुनाहों को माफ कर देगा। तब चाहे आपने कितने ही बड़े गुनाह क्यों न किए हों, तब चाहे आपने कितने ही बड़े पाप क्यों न किए हों, लेकिन यदि आप अपने आप को दीन और नम्र करके सच्चे हृदय से प्रभु यीशु मसीह से अपने गुनाहों की माफी मांगेंगे तो प्रभु आपको उसी समय क्षमा कर देंगे।
आमीन। Yes.
और बाइबल कहती है कि वो फिर आपके गुनाहों को याद न करेगा, वो आपके गुनाहों को मिटा डालेगा।
Yes. Yes.
उस उदयांचल से अस्तांचल जितनी दूर है उतनी दूर वो आपके गुनाहों को कर देगा।
Amen. Praise the Lord.
आपके गुनाह चाहे कितने ही लाल रंग के क्यों ना हो, वो हिम के नाई उजले हो जाएंगे।
जब आप प्रभु यीशु मसीह से अपने गुनाहों की माफी मांगेंगे।
आमीन।
हम बाइबल में देखते हैं कि एक व्यभिचारी स्त्री प्रभु यीशु मसीह के पास आई और अपने आंसुओं से उसके पैरों को भिगोने लगी और मनी मन उसने प्रभु से क्षमा मांगी और प्रभु ने उसके सारे गुनाहों को माफ कर दिया।
आमीन। Praise God.
हम देखते हैं सूली पर लटका हुआ डाकू जब उसने प्रभु से क्षमा मांगी तो प्रभु यीशु मसीह ने उसके गुनाहों को माफ कर दिया।
Hallelujah.
ऐसे अनेक उदाहरण हम बाइबल में देखते हैं जिनके गुनाहों को प्रभु यीशु मसीह ने माफ कर दिया जब उन्होंने प्रभु के सामने सच्चे हृदय से दीन और नम्र होकर अपने गुनाहों को मान लिया तो प्रभु ने उनके गुनाहों को क्षमा कर दिया।
Praise God.
इसीलिए दोस्तों आज शाम में मैं आपसे भी कहूंगा कि आप अपने गुनाहों को प्रभु यीशु मसीह के सामने रख दें, प्रभु आपको क्षमा करेंगे।
Praise God.
सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे।
Amen.
आमीन।
आमीन।
दोस्तों, इस समय होगा जब हम एक गवाही को सुनेंगे किस प्रकार से प्रभु यीशु मसीह अपने लोगों के जीवन में अद्भुत आश्चर्य कर्मों को कर रहा है। उसके बाद हम प्रार्थना में जाएंगे। आप हमारे साथ में इस प्रार्थना में बने रहें।
सबको जय मसीह की। मैं मुंबई महाराष्ट्र से हूँ। मैं पिता परमेश्वर का रोज प्रार्थना सुनता हूँ और पीके ब्रदर और Amrita सिस्टर का जो प्रार्थना और गवाही वो मैं सुनता हूँ। और मैं पीके ब्रदर और Amrita सिस्टर से अपने भाई के लिए प्रेयर करवाया था। मेरे भाई को बाथरूम का प्रॉब्लम, डायबिटीज़, बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम थे जो अभी सॉल्व हो चुके हैं। इसके लिए मैं पिता परमेश्वर का धन्यवाद करता हूँ और पीके ब्रदर और Amrita सिस्टर को भी धन्यवाद करता हूँ। सबको जय मसीह की।
सो हम परमेश्वर पिता का धन्यवाद करते हैं आज की शाम में सुंदर गवाही के लिए, जिसे सुनकर हम सब उत्साहित हुए हैं। सच में हमारा प्रभु कितना भला है जो अपनी प्रार्थना करने वालों के जीवन में ऐसे अद्भुत आश्चर्य कर्म को कर रहे हैं। सच में परमेश्वर हमारी प्रार्थनाओं का उत्तर देते हैं, जैसे कि हमने गवाही में सुना। सो परमेश्वर आपको इस गवाही के द्वारा आशीष दे। आइए हम सब मिलकर आज की सुंदर शाम में प्रभु यीशु मसीह के सम्मुख आकर उससे प्रार्थना करें। और हम आपको मोटिवेट करना चाहते हैं, उत्साहित करना चाहते हैं कि हमारे साथ मिलकर आप प्रभु यीशु मसीह से प्रार्थना करें, ताकि प्रभु यीशु आपकी प्रार्थनाओं को सुनकर आपके जीवन में कार्य करे। सो आइए प्रार्थना करें। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं स्वर्ग में विराजमान अति पवित्र अति महान परमेश्वर पिता, हमारे राजा, हमारे अधिपति, हमारे पवित्र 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 परमेश्वर, हम आपका धन्यवाद करते हैं। ओ हमारे विश्वास योग्य और धर्मी परमेश्वर, हम तेरा धन्यवाद करते हैं प्रभु, तेरी महिमा करते हैं प्रभु, तेरी बड़ाई करते हैं परमेश्वर। हाँ मेरे प्रभु, तू दया का धनी है, तू दया से भरा, प्रेम से भरा प्रभु है पिता, और तू अपने लोगों से प्रेम करता प्रभु, और तूने अपना प्रेम जाहिर किया परमेश्वर उस क्रूस की मृत्यु के द्वारा प्रभु जी। हाँ मेरे खुदावंद, की तूने पूरे जगत के पापों को अपने ऊपर लेकर परमेश्वर पिता प्रभु तूने हम सब के गुनाहों को उठा लिया और प्रभु हम सबको क्षमादान दे दिया। और ज-, आज प्रभु यीशु तेरे नाम पर जो कोई भी विश्वास करता है प्रभु तू उसके गुनाहों को धोता है, तू उसे प्रभु पाप रहित जीवन देता है, तू उसे एक परिवर्तन भरा जीवन देता। प्रभु हम तेरा धन्यवाद करते हैं खुदा।
धन्यवाद करते प्रभु, तेरी महिमा करते हैं प्रभु। मेरे प्रभु जी आज की शाम में मेरे प्रभु जी हम अपने हर एक गुनाहों के लिए प्रभु आपसे क्षमा मांगते हैं प्रभु। यदि आज दिन भर में कोई जाने अनजाने में भूले भटके प्रभु हमसे कोई भी गुनाह, कोई भी गलती, कोई भी अपराध, ऐसा काम जो आपकी नज़रों में गलत है, हाँ प्रभु यीशु मसीह हम क्षमा मांगते हैं पिता, अपने अपराधों के लिए पिता, अपने गुनाहों के लिए प्रभु जो आपकी नज़रों में गलत है। खुदा आपसे दुआ है प्रभु कि आप हमारे गुनाहों को माफ़ करें प्रभु, आप हम सबको क्षमा करें प्रभु, क्योंकि आपने ये जीवन दिया है कि हम एक पवित्र जीवन दिए, हम सिद्ध बने प्रभु, ताकि जब तेरा दूसरा आगमन हो तो हम पवित्र पाए जाए, पाप रहित पाए जाए प्रभु। हाँ मेरे प्रभु यीशु मसीह, आज जितने भाई बहनों ने प्रभु आज की शाम में प्रभु जी इस वचन को सुना है, उनके जीवनों में ये प्रैक्टिकली वर्क करे प्रभु जी। हम धन्यवाद करते हैं ये सुंदर शाम को देने के लिए, और प्रभु धन्यवाद करते हैं विशेषकर तेरी उस पवित्र उपस्थिति के लिए प्रभु जो आज शाम हमारे मध्य में उपस्थित प्रभु तू है पिता, हम तेरा धन्यवाद करते हैं विशेषकर तेरे आत्मा के लिए प्रभु, तेरी पवित्र आत्मा के लिए जो हमारी गाइडेंस के लिए हमारे साथ में है, हम धन्यवाद करते हैं प्रभु जी। सच में हम घटे प्रभु, हम शून्य होते हैं प्रभु, और आप हमें बढ़ते जाएं प्रभु, बढ़ते जाएं, महिमा में बढ़ते जाएं प्रभु यीशु मसीह, हम आपका धन्यवाद करते हैं खुदा। आज की शाम में प्रभु आपने वचन से कहा है कि सच में प्रभु जी आप अपने लोगों के अपराधों को, उनके पापों को, उनके, उन्हें, उनके जीवन में अशुद्ध करने वाली बातों को पिता आप दूर करते हैं, क्योंकि आप विश्वास योग्य हैं क्षमा करने में। हाँ प्रभु आप क्षमा करने वाले परमेश्वर है खुदा। आज की शाम में प्रभु मैं दुआ करती हूँ उन भाई बहनों के लिए जिनके जीवन में प्रभु उन्होंने बहुत बड़े बड़े गुनाहों को किया है प्रभु। यदि आज इनके जीवन में गुनाहों से ये लिप्त हैं, पाप से ये लिप्त हैं प्रभु, तो आपसे दुआ है कि अपने लोगों को जो आपके सामने इस समय पश्चाताप कर रहे हैं, इस समय आप अपनी गलतियों को मान रहे हैं, इस समय प्रभु जी अपने गुनाहों को तेरे सम्मुख रख रहे हैं प्रभु, आप उन्हें क्षमा करें पिता, क्योंकि आप विश्वास योग्य हैं। जैसे कि उस स्त्री ने प्रभु जी, जिसने प्रभु अपने आंसुओं से प्रभु तेरे पैरों को धोया और उसने क्षमा को मांगा और तूने उसे क्षमा किया परमेश्वर पिता। होने दीजिए परमेश्वर पिता, जैसे कि पिता परमेश्वर आपने मेरे प्रभु उस स्त्री के गुनाहों को माफ किया परमेश्वर पिता, उस डाकू के गुनाहों को माफ किया प्रभु कि आजीवन उसने गुनाह किया प्रभु, क्रूस की मृत्यु से दी गई प्रभु, परंतु पिता उसने तेरा अंगीकार किया, तुझसे क्षमा मांगा और प्रभु तूने उसे क्षमा किया। ऐसे ही प्रभु अपने लोगों को जो तुझसे प्रेम करते, जो तुझ पर भरोसा करते हैं प्रभु, आप उन्हें भी क्षमा करें और उन्हें भी एक नया जीवन दें, उन्हें भी एक नई राह दें, उन्हें भी प्रभु एक सही संभला हुआ जीवन दे प्रभु, ताकि प्रभु वो तेरी महिमा करे पिता। धन्यवाद। आज की शाम में प्रभु जितने भाई बहनों ने कमेंट बॉक्स में प्रभु अपने निवेदनों को, अपनी समस्याओं को, अपनी परेशानी को, अपने जीवन के स्ट्रगल्स को, उनके लाइफ में, उनके बच्चों की लाइफ में, उनकी फैमिली में प्रभु जो कुछ भी प्रॉब्लम्स चल रहे हैं उन सबको बयां करके लिखा है प्रभु, आपसे दुआ है पिता कि आप उनकी सुधि लीजिए प्रभु इसी समय प्रभु। हाँ प्रभु इस शाम में मेरे प्रभु अपने बेटे बेटियों के, उनके परिवार, उनके बच्चों के, उनकी परिस्थितियों के, उनके स्ट्रगल, उनके लाइफ की उन प्रॉब्लम्स की आप सुधि लीजिए प्रभु, जिसमें आज वो फंसे पड़े हैं, जिसमें आज वो गिरे हैं प्रभु। हाँ मेरे खुदा, उन्हें जरूरत है प्रभु कि वो तेरे सम्मुख आए और प्रभु वो आए हैं प्रभु, आप उनकी सुधि लें, आप उनके प्रार्थना का उत्तर दें प्रभु जी, उनके जीवन में कार्य करें पिता, इनके दुखों को आनंद में बदलें, इनकी समस्याओं का समाधान करें, इनके बच्चों को सही रास्ते पर लाएं, इनके भविष्य को उज्जवल करें। हाँ प्रभु, बीमारियों से शुद्ध करें प्रभु जी। धन्यवाद। इस समय जितने लोग प्रभु बीमार हैं पिता, अस्वस्थ है प्रभु यीशु राजा, ओ पवित्र सामर्थ्य चंगाई भरे नाम से प्रभु यीशु हम मांगते हैं कि प्रभु आप अपने लोगों को आज की शाम में चंगा करें। यीशु तेरा वचन कहता है कि मैंने आप तुम्हारी दुर्बलताओं को ले लिया और तुम्हारी बीमारियों को उठा लिया है। हाँ मेरे यीशु मसीह, आज की शाम में प्रभु आपके लोग दुर्बल हैं, बीमारियों में है, पीड़ा में है प्रभु, नाना प्रकार के रोग उनके शरीर में लगे हैं प्रभु, वो चल नहीं सकते, वो बोल नहीं सकते, वो उठ नहीं सकते, बहुत सी समस्याएं जो उनके शरीरों में लगी हैं, यीशु के नाम से आज उन सारी समस्याओं को, उन बीमारियों को, उस दर्द को, उस रोग को यीशु के नाम से आज्ञा देते हैं, छोड़ दो इनके शरीर को, निकलो यीशु मसीह के नाम से। खुदावंद तेरे लोग इसी समय चंगे हो जाए। धन्यवाद करते प्रभु कि तूने प्रभु अपने लोगों को चंगा किया प्रभु, तूने उनकी सुधि लिया प्रभु, तेरा धन्यवाद प्रभु, क्योंकि तू यहोवा राफा है, चंगा करने वाला परमेश्वर है, बीमारी की अवस्था में अपने लोगों की सुधि लेने वाला परमेश्वर है, उन्हें नया जीवन, नया बल देने वाला परमेश्वर है प्रभु। धन्यवाद करते हैं आज की शाम में प्रभु यीशु मसीह प्रभु आपके लोग पिता परमेश्वर प्रभु जो कोई प्रभु आपसे निवेदन कर रहे हैं प्रभु, प्रार्थना कर रहे हैं, उनके प्रार्थना का उत्तर दीजिए, समस्याओं से, परेशानियों से उन्हें आजाद कीजिए प्रभु। हम नहीं जानते उनके जीवन में कैसी परिस्थितियां और कैसी परिस्थितियों से होकर आपके बेटे बेटियां गुजर रहे हैं, परंतु आप जानते हैं, वो बयां कर रहे हैं, वो कह रहे हैं प्रभु यीशु के नाम से वो सारी बातें दूर हो जाएं। आज की रात में आप उन्हें सुकून भरी नींद दें, निश्चिंत प्रभु वो रहकर सोए प्रभु, ताकि नया दिन आपके साथ में देखे। जो बुरे सपने आते, जो नेगेटिव थॉट्स आते, जो गंदे विचार आते, यीशु के नाम से दूर हो जाएं और प्रभु आपके लोग प्रभु आपके दर्शन के द्वारा आशीषित हों। खुदावंद धन्यवाद करते प्रभु। आज शाम में प्रभु जितने भाई बहन हमारे साथ में प्रभु प्रेयर टावर में फोन कॉल्स के द्वारा जुड़े हुए हैं पिता, इंस्टाग्राम में, फेसबुक में, टेलीग्राम में प्रभु अपने प्रार्थना निवेदनों को निरंतर भेज रहे प्रभु यीशु के नाम से उनके जीवन में भी आप कार्य करें पिता, और हमारे जो डेली लिसनर्स हैं प्रभु उन्हें और उनके घराने को आप आशीष दें। धन्यवाद के साथ प्रभु इस प्रार्थना को हम तेरे सामर्थ्य और मीठे नाम से मांग लेते हैं, सुने और ग्रहण करें। आमीन, आमीन और आमीन।